Hello friends, welcome back to another InstaFlow V twelve part two tutorial video. तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे कुछ इस तरीके की स्टोरी लगा सकते हो जो कि देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव, काफ़ी कूल लग रही है, जो कि आपको InstaFlow में अभी तक किसी ने नहीं बताया होगा। एंड जो कि आप देख सकते हो राउंड मेंशन भी हमारा यहाँ पे वर्किंग है। एंड आप कुछ इस तरीके का स्टोरी मेंशन कर सकते हो। एंड ये सारे फॉन्ट्स, सारे इमोजीज आप कैसे यूज़ कर सकते हो, तो इस वीडियो में सब कुछ मैं बताऊँगा, तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहो। और अभी तक आपने हमारा पार्ट वन नहीं देखा तो जाके आप सबसे पहले तो पार्ट वन देख लो। पार्ट वन में मैंने इन सारे फीचर्स को एक्सप्लेन कर दिया है कि इन सारे फीचर्स को में से कौन-कौन से सेटिंग्स ऑन करने से कौन-कौन से फीचर्स इनेबल हो जाते हैं। तो जाके first of all part one देख लो। पार्ट वन देखने के बाद आप ये पार्ट टू वीडियो यहाँ पे देख सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले तो मैं यहाँ पे चैनल पे चेक करवाता हूँ कि चैनल पे जैसे आप आओगे यहाँ पे देख सकते हो पार्ट वन यहाँ पे अपलोडेड है, छः घंटे पहले अपलोड कर दिया मैंने। तो उसके लिए देखो पार्ट टू के लिए आपको एक फ़ाइल डाउनलोड करना पड़ेगा इस तरीके के स्टोरीज रील लगाने के लिए। तो डाउनलोडिंग लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगा, टेलीग्राम ज्वाइन करके आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। और यहाँ पे एक यहाँ पे डाउनलोडिंग लिंक भी है, तो मैं यहाँ से लिंक से डाउनलोड करना आपको बता देता हूँ। सिंपली आपको लिंक पे टैप करना है। जैसे आप लिंक पे टैप करोगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा जो कि यहाँ पे बोल रहा है चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा। अगर आप सब्सक्राइब किए रहते तो ये ऑलरेडी आपका अनलिंक हो जाता। तो यहाँ से मैं आता हूँ चैनल पे, then देख सकते हो कि यहाँ पे सब्सक्राइब्ड है, ये वाला भी सब्सक्राइब है एंड ये वाला भी चैनल सब्सक्राइब है। तीनों चैनल आप जैसे ही सब्सक्राइब कर लोगे एंड वापस से आप यहाँ पे आओगे, then आप देख सकते हो आपके सामने एक यहाँ पे ऑप्शन मिल गया गेट लिंक का। सिंपली आपको गेट लिंक पे क्लिक करना है। जैसे आप गेट लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने यहाँ पे डाउनलोडिंग ऑप्शन आ जाएगा, तो आप इस पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेना। मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। तो यहाँ से मैं जेड आर्चिवर को ऑन करता हूँ एंड यहाँ से डाउनलोड फोल्डर में जाता हूँ। तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, इंस्टा फ्लो प्रो लिखा होगा एंड Spoiler Tech. तो सिंपली आपको इसको कॉपी कट कुछ भी करना है। मैं यहाँ से इसको कट करूँगा एंड कट करके आपको सबसे पहले मेन फोल्डर पे लाके इसको पेस्ट कर देना है, जो कि आपको सबसे लास्ट में कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा। सिंपली आपको इस पर टैप करना है एंड टैप करने के बाद इधर एक ऑप्शन मिलेगा आपको एक्सट्रैक्ट here का। सिंपली आपको यहाँ पर ही एक्सट्रैक्ट करना है, मेन आपको सबसे बाहर वाले फोल्डर पे ही एक्सट्रैक्ट करना है। इस बात का आपको बहुत ही खास ध्यान रखना है, क्योंकि मैंने इसमें बहुत सारी सेटिंग्स करके इसको एक जिप फाइल में कन्वर्ट किया है, जो कि आपको सारी सेटिंग्स ना करना पड़े। एंड इसका पासवर्ड आपको वीडियो के लास्ट में देखने को मिल जाएगा, तो जाके आप वीडियो को लास्ट तक वॉच करो एंड पासवर्ड आपको डायरेक्ट लास्ट में मिल जाएगा, किसी भी पार्ट में डिवाइडेड पासवर्ड नहीं है। अगर आपको कुछ ऐसा ऑप्शन आता है तो अप्लाई टू ऑल फाइल्स पे क्लिक करके रिप्लेस पे क्लिक कर देना, ये ऑटोमेटिक ही आपका सब कुछ यहाँ पे फोल्डर लग जाएगा। बस आपको एक यहाँ पे instaflow v12 का अपडेटेड वर्जन मिलेगा। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है, इंस्टॉल पे क्लिक करना है, आप इसको अपडेट या फिर इंस्टॉल कर सकते हो। मेरा ऑलरेडी अपडेटेड है तो मैं इसको अपडेट नहीं करूँगा। अपडेट इंस्टॉल करने के बाद सिंपली आपको इंस्टा फ्लो को ऑन करना है। इंस्टा फ्लो को ऑन करने के बाद अपना आईडी लॉगिन करना है। आईडी लॉगिन करने के बाद सिंपली आपको होम बटन पे यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करना है। दो से तीन सेकंड तक लॉन्ग प्रेस करोगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा मेटा कॉन्फ़िग सेटिंग का। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है।
एंड यहाँ पे राउंड एज मेंशन वाला ऑप्शन इनेबल कर लेना है। सिंपली आपको मेंशन टाइप करना है। फर्स्ट वाला ये ऑप्शन आएगा, सिंपली आपको इसको इनेबल कर देना है, जिससे कि आप iOS की तरह मेंशन कर पाओ। Then आपका काम हो गया ख़त्म। फिर आप तो थ्री डी रील लगाने के लिए सिंपली आपको एक रील लेना है, रील को ऐड टू your story करना है। तो यहाँ से मैं ऐड टू your story करता हूँ। फिर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। फिर बोलोगे कि यहाँ पे तो ये राउंड एज में नहीं हुआ, तो उसके लिए सिंपली आपको एक बार स्वाइप अप करना है। जैसे आप स्वाइप अप करोगे आपके सामने एक इधर इंटरफेस आएगा, यहाँ पे प्लस का स्टिकर बना होगा। सिंपली आपको इस स्टिकर पे क्लिक करना है। मैंने आपको ऐसे बहुत सारे पी एन जीज दे रखे हैं जो कि काफ़ी एक्सपेंसिव, काफ़ी थ्री डी टाइप के पी एन जीज हैं। तो आपको सिंपली इधर से आपको जो भी कलर वाले पी एन जीज यूज़ करना है तो कलर वाले पी एन जीज यूज़ कर लो, या फिर आपको जो भी पी एन जी यूज़ करना है आप उस टाइप पे कुछ इस तरीके के पी एन जीज को एडजस्ट करके एंड अपना स्टोरी लगा सकते हो। ये देखने में काफ़ी ज़्यादा कूल लग रहा है। एंड यहाँ पे मैं आपको मेंशन भी चेक करवाता हूँ कि यहाँ पे हमारा राउंड एज में मेंशन वर्किंग है कि नहीं। तो यहाँ से मैं ऐड टू your story पे टैप करता हूँ एंड जैसे ही मैंने इधर ऐड टू your story पे टैप कर देना, आप देख सकते हो कि हमारा मेंशन भी राउंड एज में यहाँ पे हो रहा है। एंड अब मैं आपको चेक बता देता हूँ कि आप iOS वाले फॉन्ट्स, iOS वाले इमोजीज कैसे यूज़ कर सकते हो। तो उसके लिए सिंपली आपको इधर एक थ्री डॉट दिख रहा होगा, सिंपली उस थ्री डॉट पर टैप करना है, InstaFlow सेटिंग्स पे जाना है। फिर आपको एक इधर ऑप्शन दिखेगा फीड एंड स्टोरी सेटिंग का, आपको इस पर टैप करना है। फिर इधर आपको एक ऑप्शन दिखेगा कस्टमाइज द फॉन्ट, यहाँ पे थर्ड नंबर आपको इस पर टैप करना है। फिर आपको इधर एक ऑप्शन दिखेगा लोड फॉर्म फ्रॉम फाइल पे, आपको सिंपली इस पर टैप करना है। एंड मैंने आपको इधर बहुत सारे फॉन्ट्स दे रखे हैं, तो आपको जो भी फॉन्ट्स अच्छा लगे एक एक करके सिंपली आप उसको यूज़ कर सकते हो। मैं सजेस्ट करूँगा यहाँ पे Spoiler Tech iOS 60 लिखा होगा, सिंपली आपको इस पर टैप करना है, क्योंकि इसमें iOS emojis and iOS fonts दोनों ही वर्किंग होगा। तो आप पर्सनली इस एक को यहाँ पे जिसको मैंने अभी टिक किया है, सिंपली आपको इस पर टैप कर देना है। इस पर टैप करोगे यहाँ पे फॉन्ट चेंज सक्सेसफुल लिखा हुआ आ जाएगा। Then now आप iOS font use कर पाओगे स्टोरी में। मैं आपको उसको भी चेक करवा देता हूँ। तो मैंने एक पोस्ट ले लिया एंड इस पोस्ट पे मैं आप यहाँ पे iOS वाले इमोजीज लगा के दिखा देता हूँ। Then आप देख सकते हो कि यहाँ पर थर्ड नंबर वाले पे हमारा इमोजी है, वो बिल्कुल iPhone की तरह लग रहा है यहाँ पे। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड कमांड वाला वीडियो जो फुल कमांड है, बहुत सारे कमांड्स है मेरे पास जो कि नए नए सेटिंग्स होंगे, उस कमांड से नए नए सेटिंग्स आपका इनेबल होगा, तो उसका वीडियो बहुत जल्द चैनल पे आने वाला है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, क्योंकि क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.